हेलो दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है H2O study channel में। सभी को गुड इवनिंग, सभी लोगों को गुड इवनिंग। सभी लोग सबसे पहले शेयर कर दीजिएगा। सभी लोग क्या करना है, सबसे पहले शेयर कर देना है और सभी लोग लाइव आ जाइए। लाइव आज आप लोगों को कुछ बताना है और कुछ पढ़ाना भी है, ठीक। तो देखिए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्ट करने से पहले एक मिनट आप लोग से टाइम लेना चाहते हैं। क्या है कि देखिए एक मिनट टाइम में क्या क्या आप लोग बताते हैं। सबसे पहला कि जो भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे वो H2O study YouTube channel जो अभी देख रहे हैं उसको सब्सक्राइब करके और नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिए, ठीक। और आप लोग के लिए एक स्पेशल कोर्स लॉन्च किया गया है जिसमें केवल और केवल दो सौ रुपये का पेमेंट करना है। दो सौ रुपये कोई ज़्यादा भारी अमाउंट नहीं है। मार्केट में ऐसे भी दो सौ से ज़्यादा हर एक सब्जेक्ट का पाँच सौ पाँच सौ प्लस लिया जा रहा है, लेकिन हम आप लोग को दो सौ रुपये का, केवल और केवल दो सौ रुपये का, क्योंकि सबको कंडीशन देखते हुए ये प्राइस रखा गया। और इसमें आप लोग को पीडीएफ के थ्रू हमेशा मोटिवेशन वीडियो प्लस में हम और आप लोगों को शॉर्ट नोट्स प्रोवाइड करवाया जाएगा। तो आप लोग अभी तक जो भी नहीं इसको परचेज किए हैं वो परचेज ज़रूर कीजिए। इसका परचेज करने का तरीका जो ऊपर आई बटन में लिंक होगा वहाँ से आप लोग देख सकते हैं कैसे, और या सुबह में एक वीडियो डाला हुआ था उसको देख सकते हैं, फॉलो कर सकते हैं कैसे कैसे पेमेंट करना है। तो इसके लिए आप लोग को बहुत सपोर्ट की ज़रूरत पड़ेगा, क्योंकि ये आप ही लोगों के लिए किया गया था और आप ही लोग से, क्योंकि हम भी बहुत मेहनत करते हैं, बहुत मेहनत करते हैं। इसी के चलते सोचे कि अगर आप लोग भी कुछ सपोर्ट कर दे तो मेरा भी कुछ हेल्प हो जाएगा। तो इसमें इस कोर्स में आप लोग की बहुत सपोर्ट की ज़रूरत है। तो जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके सपोर्ट कर सकते हैं। सपोर्ट कैसे कर सकते हैं, जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके परचेज कीजिए। और परचेज करने के बाद आप लोग को हेल्पलाइन नंबर भी दिया हुआ है। हेल्पलाइन नंबर इसलिए दिए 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 हैं आप लोग को क्योंकि बहुत लोगों को परेशानी होता है, तो वो परेशानी से निपटने के लिए आप लोग को हेल्पलाइन दिए हैं। तो उससे भी आप लोग बात कर सकते हैं, उससे भी व्हाट्सएप कर सकते हैं। अगर ज़्यादा ज़रूरी पड़े तो कॉल कीजिए, नहीं तो व्हाट्सएप कर सकते हैं, व्हाट्सएप पे रिप्लाई दे दिया जाएगा, ठीक। तो ये आप लोग की सपोर्ट से ही चलेगा। और आज से देखिए, आज से हम लोग केमिस्ट्री का एक नया, क्या केमिस्ट्री का एक नया सीरीज शुरू करते हैं। उस नया सीरीज का ये फर्स्ट है, फर्स्ट वीडियो है, उस नया सीरीज का फर्स्ट वीडियो। इस, इसका नाम है बीस में दम। क्या बीस में दम? इसका मतलब क्या है कि केमिस्ट्री में जितना भी टॉपिक है आप लोग का, जितना भी टॉपिक से क्वेश्चन पूछ सकता है, हर एक टॉपिक से बीस क्वेश्चन पूछेंगे। क्या बीस क्वेश्चन करेंगे, बीस क्वेश्चन हम सॉल्यूशन करवाएंगे, हम बताएंगे। और लास्ट में पांच क्वेश्चन क्या करेंगे, आप लोग से पूछेंगे। मतलब कि बीस क्वेश्चन हम करवाएंगे और पांच क्वेश्चन हम आप लोग से पूछेंगे। और केमिस्ट्री का टोटल थ्योरी पढ़ा चुके हैं, ये सब थ्योरी प्ले लिस्ट में मिलेगा, तो प्ले लिस्ट में जाकर देखिए और वहाँ से टोटल थ्योरी पढ़ लीजिए।
ठीक। और तो देखिए इसमें क्या है कि आज हम लोग का ये 20 में दम है, इसमें आज हम लोग किस टॉपिक को कवर करेंगे, इसमें आज हम लोग कवर करेंगे समस्थानिक, समस्थानिक, समभारिक और समन्यूट्रॉनिक, मतलब Isotope, आइसोबार और आइसोन्यूट्रॉनिक के बारे में पढ़ेंगे। और इसमें आप लोग को हिंदी इंग्लिश दोनों में प्रोवाइड कराया जाएगा। ठीक, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का देखिए फर्स्ट क्वेश्चन आप लोग की स्क्रीन पे होगा और सभी लोग शेयर कर दीजिएगा। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए स्क्रीन पे है, क्या बोलता है सो देखिए, बहुत मज़ेदार क्वेश्चन है, थोड़ा सा अरेंज कर लेते हैं। देखिए क्या बोलता है कि समस्थानिक होते हैं किसी एक ही तत्व के परमाणु जिनका, मतलब कि समस्थानिक किसको बोलते हैं, there are isotopes of atoms of the same element that have, समस्थानिक होते हैं किसी एक ही तत्व के परमाणु जिनका, मतलब कि समस्थानिक हम लोग किसको बोलते हैं, जिसमें परमाणु भार मतलब एटॉमिक मास सेम रहता है किंतु परमाणु संख्या भिन्न भिन्न होता है। सेकेंड ऑप्शन बोलता है परमाणु भार भिन्न भिन्न किंतु परमाणु संख्या यानी परमाणु क्रमांक एटॉमिक नंबर समान होता है। अगला बोलता है परमाणु भार तथा परमाणु क्रमांक दोनों समान होते हैं। अगला बोलता है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो फर्स्ट का ऑप-, फर्स्ट का ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा, देखिए समस्थानिक किसको बोलते हैं, जिसमें परमाणु भार डिफरेंट डिफरेंट होता है लेकिन परमाणु संख्या यानी एटॉमिक नंबर क्या है सेम होता है, उसी को हम लोग बोलते हैं समस्थानिक, मतलब कि isotope. Option B is correct answer. ठीक, इसके बाद देखिए अगला, अगला सेकेंड क्वेश्चन क्या बोलता है, सेकेंड क्वेश्चन बोलता है कि ऐसे परमाणु, ऐसे परमाणुओं को जिनमें प्रोटॉनों की संख्या समान परंतु न्यूट्रॉनों की संख्या भिन्न भिन्न हो, मतलब बोलना क्या चाह रहा है कि प्रोटॉन, प्रोटॉन की संख्या क्या है समान है लेकिन न्यूट्रॉन की संख्या अलग अलग है। एक एटम है, उस एटम में जितना भी प्रोटॉन है सब में सेम सेम है लेकिन न्यूट्रॉन क्या है अलग अलग है, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, समस्थानिक बोलेंगे, समदाबिक बोलेंगे या समावयवी आइसोमेरिक बोलेंगे या समन्यूट्रॉनिक बोलेंगे। तो जहाँ पे भी प्रोटॉन की संख्या समान और न्यूट्रॉन की संख्या अलग अलग है, इसका मतलब क्या, प्रोटॉन की संख्या समान कहने का मतलब कि जो परमाणु संख्या एटॉमिक नंबर वो समान हो रहा है और न्यूट्रॉन एटॉमिक मास पे डिपेंड करता है, तो एटॉमिक मास क्या होगा अलग अलग होगा। तो वो ऐसे चीज़ को हम लोग क्या बोलते हैं सम स्थानिक, उसको हम लोग क्या बोलते हैं समस्थानिक आइसोटॉपिक या Isotope बोलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सेकेंड का option A is correct answer. Explain भी करते जा रहे हैं। देखिए अगला क्या बोलता है, थर्ड बोलता है कि किसी परमाणु नाभिक का, किसी परमाणु नाभिक का Isotope वह नाभिक है जिसमें, मतलब कि कोई भी परमाणु का जो नाभिक है, न्यूक्लियस है, उसमें जो Isotope है वह नाभिक को क्या कहते हैं? मतलब the isotope of an atomic nucleus is, is the nucleus in which, क्या हम लोग उसको बोलते हैं? थर्ड, न्यूट्रॉनों की संख्या वही रहती है परंतु प्रोटॉनों की संख्या भिन्न होती है। को क्या Isotope के बारे में बात कर रहा है? प्रोटॉनों की संख्या वही रहती है परंतु न्यूट्रॉनों की संख्या भिन्न होती है। प्रोटॉनों और न्यूट्रॉनों की संख्या अलग अलग होती है, प्रोटॉनों और न्यूट्रॉनों की संख्या भिन्न भिन्न होती है। तो Isotope के बारे में बात कर रहा है। Isotope में क्या होता है कि प्रोटॉनों की संख्या समान होता है, लेकिन जो उसमें न्यूट्रॉन है, न्यूट्रॉन की संख्या क्या होता है, भिन्न भिन्न होता है। उसी को तो हम लोग बोलते हैं Isotope. देखिए पूछने का तरीका क्या क्या है, अलग अलग कर रहा है क्वेश्चन का, तो option B is correct answer होगा। अगला देखिए, अगला क्या बोलता है, किसी तत्व के, किसी तत्व यानी किसी एलिमेंट के दो समस्थानिक किन गुणों में भिन्न होते हैं। मतलब कोई भी एलिमेंट के दो समस्थानिक, दो Isotope के गुण प्रॉपर्टी कैसे कैसे भिन्न होते हैं, उसका जो न्यूट्रॉन की संख्या व द्रव्यमान संख्या पे, या न्यूट्रॉन संख्या व परमाणु संख्या पे, प्रोटॉन संख्या और इलेक्ट्रॉन संख्या पे, परमाणु द्रव्यमान और परमाणु संख्या पे। तो फोर का क्या हो जाएगा, बोलता है कि दो समस्थानिक के गुण कैसे कैसे अलग हो सकते हैं। तो कैसे अलग हो सकते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर का ऑप्शन है न्यूट्रॉन की संख्या और द्रव्यमान संख्या पे। किसी तत्व के दो समस्थानिक किन गुणों में भिन्न होते हैं, न्यूट्रॉन की संख्या द्रव्यमान संख्या में। Option A is correct answer. और अगर जो नहीं समझ में आएगा नीचे कमेंट कीजिएगा, उसको नीचे ही हम आप लोग को एक्सप्लेन के एक्सप्लेन कर देंगे, कमेंट बॉक्स में ही जवाब दे देंगे उसका। अगला बोलता है हाइड्रोजन के समस्थानिकों की संख्या कितनी है। हाइड्रोजन के समस्थानिक मतलब हाइड्रोजन का कितना Isotope है, तो हाइड्रोजन के तीन Isotope है, जिसमें प्रोटियम एक है, एक ड्यूटीरियम है और एक ट्राइटियम है, तो तीन है। Option B is correct answer. अगला बोलता है निम्न में से कौन हाइड्रोजन का समस्थानिक नहीं है। इसमें से हाइड्रोजन का समस्थानिक, हाइड्रोजन का Isotope कौन सा नहीं है, प्रोटियम, ड्यूटीरियम, इट्रियम या ट्राइटियम। तो देखिए प्रोटी, प्रोटियम, ड्यूटीरियम, ट्राइटियम ये सो, ये तो Isotope है, समस्थानिक है हाइड्रोजन का, लेकिन इट्रियम है ये समस्थानिक के अंतर्गत नहीं आता है, तो ऑप्शन सी इज इसमें रॉन्ग होगा, लेकिन इसके अनुसार करेक्ट होगा ऑप्शन सी, क्योंकि वो हाइड्रोजन के समस्थानिक नहीं है। अगला बोलता है हाइड्रोजन के रेडियो सक्रिय समस्थानिक को क्या बोलते हैं। जो रेडियो सक्रिय रेडियो एक्टिव Isotope है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, ड्यूटीरियम, प्रोटियम, रेडियम या ट्राइटियम। ये सबको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर सेवन का कौन सा आंसर होगा, option number D is correct answer, tritium.
हाइड्रोजन का जो रेडियो सक्रिय समस्थानिक है वो कौन सा है, ट्राइटियम। क्वेश्चन नंबर सेवन का option D is correct answer. अगला बोलता है कि देखिए अगला क्या बोलता है कि ऑक्सीजन, ये ऑक्सीजन है, नीचे आठ है और ऊपर में सोलह, मतलब नीचे वाला को हम लोग क्या बोलते हैं एटॉमिक नंबर, और ऊपर वाला को एटॉमिक मास, मतलब परमाणु द्रव्यमान ऊपर वालों को और परमाणु संख्या नीचे वाले को। तो यहाँ बोलता है कि ऑक्सीजन आठ सोलह, ऑक्सीजन आठ सत्रह, ऑक्सीजन आठ अठारह को हम लोग क्या बोलते हैं, तो इसमें गौर कीजिएगा, क्या गौर करने वाला है कि जो ऑक्सीजन का परमाणु संख्या सब में परमाणु संख्या समान आ रहा है, लेकिन उसका द्रव्यमान संख्या भिन्न भिन्न आ रहा है, जिसके चलते ये क्या है, मतलब जहां पे भी परमाणु संख्या समान द्रव्यमान संख्या अलग अलग होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, समस्थानिक आइसोटॉपिक, समघट्य आइसोमेरिक या समदाबी आइसो आइसोबैक्टर या समन्यूट्रॉनिक आइसोन्यूट्रॉनिक, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, समस्थानिक। Option A is correct answer, option A is correct answer. जहां पे एटॉमिक नंबर सेम और मास नंबर अलग अलग है उसको बोलते हैं हम लोग समस्थानिक। अगला बोलता है क्लोरीन का, देखिए क्लोरीन का सत्रह नीचे है और थर्टी फाइव ऊपर में है, ये लिखने का तरीका है लिखा हुआ है। तो इसमें ध्यान दीजिएगा कि इसको हम लोग क्या बोलेंगे, जिसमें एटॉमिक नंबर तो सेम है लेकिन मास नंबर अलग अलग है, एटॉमिक मास नंबर, तो इसको भी हम लोग क्या बोलेंगे, समस्थानिक बोलेंगे। ऑप्शन नाइन का बी इज करेक्ट आंसर। अगला देखिए, अगला बोलता है सर्वाधिक संख्या में, और शेयर करिएगा सभी लोग, लाइक भी कीजिएगा वीडियो को। अगला क्या बोलता है, सर्वाधिक संख्या में समस्थानिक Isotope किसके पाए जाते हैं, मतलब सबसे ज्यादा समस्थानिक, सबसे ज्यादा Isotope किस किसमें होता है, किसका सबसे ज्यादा Isotope पाया जाता है, यूरेनियम का, हाइड्रोजन का, पोलोनियम का, लेड का। तो हमेशा ध्यान रखिएगा कि सबसे ज्यादा समस्थानिक किसका पाया जाता है, पोलोनियम का। टेन का option number C is correct answer. Polonium धातु है, इसका सबसे ज्यादा Isotope पाया जाता है। Option C is correct answer. अगला बोलता है पोलोनियम के समस्थानिक Isotope की संख्या कितनी होती है, सबसे ज्यादा तो पाया जाता है, लेकिन इसका जो समस्थानिक Isotope है वो आखिर होता कितना है, तो क्वेश्चन नंबर इलेवन का कौन सा होगा, option D is correct answer, twenty seven, option D is correct answer. Polonium के समस्थानिक कितना होता है, ट्वेंटी सेवन, सत्ताईस। तो याद रखना है, भूलना नहीं है, अगर जो याद नहीं होगा उसको स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। अगला क्या बोलता है कि ज्ञात करने के लिए रेडियो एक्टिव आयु अंकन में किस समस्थानिक का उपयोग किया जाता है, which isotopes are used in radioactive age notation to find the age of rock.
चट्टान का एज ज्ञात करना है, यहाँ पे इधर छूट गया थोड़ा सा, इंग्लिश में देखिए ठीक लिखा हुआ है, मतलब जो चट्टान है उस चट्टान का आयु, चट्टान का एज हम लोग को क्या करना है, फाइंड आउट करना है कि इसका एज कितना है। तो उसको फाइंड आउट करने के लिए हम लोग रेडियो एक्टिव के कौन सा समस्थानिक का उपयोग करेंगे, यूरेनियम को, प्लूटोनियम को, थोरियम को या कार्बन को। किसका आयु हम लोग को ज्ञात करना है, चट्टान के आयु को। तो क्वेश्चन नंबर बारह का कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन ए यूरेनियम का यूज करते हैं। किसका, यूरेनियम का। तो option A is correct answer. अगला देखिए क्या बोलता है, परिसंचरण तंत्र मतलब कि सर्कुलेटरी सिस्टम है। क्या बोलता है, परिसंचरण तंत्र सर्कुलेटरी सिस्टम में रक्त के थक्के की स्थिति को पता लगाने के लिए किस समस्थानिक का उपयोग किया जाता है। Which isotopic is use to find out the status of blood clots. देखिए ब्लड क्लॉटिंग, खून का थक्का जमना, इन द सर्कुलेटरी सिस्टम, परिसंचरण तंत्र में रक्त के थक्के की स्थिति को पता लगाने के लिए किस समस्थानिक का प्रयोग किया जाता है, बताइए आप लोग भी बताइए। तो कौन सा समस्थानिक का प्रयोग किया जाता है, sodium 24, cobalt 60, A S 24, iodine 131। तो क्वेश्चन नंबर तेरह का कौन सा आंसर होगा, option A is correct answer, sodium 24 का उपयोग किया जाता है ब्लड क्लॉटिंग को रोकने के लिए। क्या ब्लड क्लॉटिंग को रोकने के लिए sodium 24, option A is correct answer. अगला बोलता है कि कोबाल्ट 60, ये जो कोबाल्ट 60 है वो आमतौर पर विकिरण चिकित्सीय तथा कैंसर जैसे रोगों में प्रयोग किया जाता है। ये जो कोबाल्ट 60 है ये जहाँ डॉक्टर लोग यूज करते हैं और कैंसर जिसका रोग धर लेता है उसके लिए उपयोग किया जाता है, क्योंकि यह उत्सर्जित करता है। ये क्या, कौन सा रेडिएशन छोड़ता है, कौन सा रेडिएशन इमिट करता है जिसके चलते ये इसको कैंसर में और चिकित्सा के क्षेत्र में ज़्यादातर उपयोग किया जाता है। तो कौन सा रेडिएशन छोड़ता है, अल्फा, बीटा, गामा या इनमें से सभी। तो क्वेश्चन नंबर 14 का कौन सा होगा, ऑप्शन सी गामा किरण, गामा रेज ये छोड़ता है। कोबाल्ट 60 से कौन सा रेज निकलता है, गामा रेज, जिसका उपयोग कैंसर के रोग में और चिकित्सा डॉक्टर लोग ज़्यादातर इसको उपयोग करते हैं। तो इस पॉइंट को जरूर याद रखिएगा कि कोबाल्ट 60 से कौन सा रेडिएशन निकलता है, गामा, गामा रेज। तो 14 का ऑप्शन सी। अगला क्या बोलता है, 15 सो देखिए बोलता है रक्त कैंसर, रक्त कैंसर ल्यूकेमिया को, मतलब कि रक्त कैंसर जो ब्लड कैंसर हो जाता है उसको एक स्पेशल नाम है क्या, ल्यूकेमिया। तो ल्यूकेमिया को नियंत्रित करने के लिए उपयोग किए जाने वाला रेडियो Isotope कौन सा है? ब्लड कैंसर को हम लोग को क्या करना है, कंट्रोल करना। तो उसको कंट्रोल करने के लिए हम लोग कौन सा रेडियो Isotope का उपयोग करेंगे? Which is the radio isotope use to control blood cancer leukaemia? Phosphorus 60, cobalt 60, iodine 131 या सोडियम 24। तो किसका हम लोग यूज करते हैं? जहाँ पे भी ब्लड कैंसर के बारे में बात किया जाए तो वहाँ पे हम लोग कोबाल्ट 60, क्या होगा? कोबाल्ट 60। कोबाल्ट 60 से कौन सा रेडिएशन निकलता है? गामा किरण निकलता है। तो इसको ध्यान रखना है, इसका कौन सा होगा? Option B is correct answer, 15 का ऑप्शन बी। अगला बोलता है 16, सभी लोग लाइक करिएगा, सभी लोग शेयर भी कीजिएगा। अगला क्या बोलता है कि वैसे नाभिक जिनमें न्यूट्रॉनों की संख्या समान परंतु प्रोटॉनों की संख्या भिन्न भिन्न है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? बोलता है वैसे नाभिक यानी वैसे न्यूक्लियस जिसमें न्यूट्रॉनों की संख्या समान है परंतु प्रोटॉनों की संख्या भिन्न भिन्न है, उसको हम लोग क्या बोलेंगे? Such nuclei which have same number of neutrons but different number of protons are called sum electronic, समभारिक, समभारिक मतलब आइसोबार, समस्थानिक Isotope या सम न्यूट्रॉनिक। तो देखिए न्यूट्रॉन की संख्या समान बोल रहा है और प्रोटॉन की संख्या अलग अलग है, तो जहां पे भी न्यूट्रॉन की संख्या समान होगा तो, तो फुल्ली और फाइनल है कि उसको हम लोग क्या बोलेंगे? सम न्यूट्रॉनिक ही बोलेंगे। तो 16 का ऑप्शन, सॉरी फिर से देखते हैं, वैसे नाभिक जिसमें न्यूट्रॉनों की संख्या समान, न्यूट्रॉनों की संख्या समान परंतु प्रोटॉनों की संख्या क्या है? भिन्न भिन्न है, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे? उसको सम इलेक्ट्रॉनिक बोलेंगे, समभारिक बोलेंगे, सम स्थानिक बोलेंगे या सम न्यूट्रॉनिक बोलेंगे। आप लोग भी बताइएगा 16। तो इसका कौन सा आंसर होगा? इसका जहाँ पे न्यूट्रॉनों की संख्या समान परंतु प्रोटॉनों की संख्या अलग अलग, तो उसको हम लोग सम न्यूट्रॉनिक बोलेंगे। क्या? सम न्यूट्रॉनिक बोलेंगे। 16 का option D is correct answer होगा, 16 का ऑप्शन डी। अगला बोलता है क्या? आइसोटोन, Isotope होते हैं, आइसोटोन्स लिखा हुआ, Isotope होते हैं, क्या होते हैं? Isotope, Isotope ने यहाँ पे क्या होना चाहिए? आइसोटोन होना चाहिए था, न होगा यहाँ, ठीक। आइसोटोन होते हैं, आइसोटोन क्या होते हैं? जिसमें समान संख्या में प्रोटॉन होते हैं, जिसमें समान संख्या में न्यूट्रॉन होते हैं, जिसमें समान संख्या में न्यूक्लियॉन रहते हैं, या इसमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर 17 का कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर 17 का समान संख्या में जहाँ पे न्यूट्रॉन होता है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं? आइसोटोन। आइसोटोन मतलब होता है सम न्यूट्रॉनिक। आइसोटोन मतलब क्या होता है? सम, सम न्यूट्रॉनिक। तो जहाँ पे न्यूट्रॉन की संख्या समान होता है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं? Isotone. Option B is correct answer. अगला फिर से बोलता है कि सम न्यूट्रॉनिक होते हैं, देखिए फिर से वो क्वेश्चन आ गया। तो सम न्यूट्रॉनिक, सम न्यूट्रॉनिक मतलब आइसोटोन, आइसोटोन होते हैं जिसमें न्यूट्रॉनों की संख्या क्या हो? समान हो, यानी 18। क्वेश्चन नंबर 18 का कौन सा होगा?
कि परमाणु क्रमांक समान तथा परमाणु भार भिन्न, ये तो होगा नहीं, परमाणु क्रमांक भिन्न परमाणु भार समान, परमाणु क्रमांक एवं परमाणु भार दोनों भिन्न, आप लोग भी कमेंट कीजिएगा। अगला क्या बोलता है, परमाणु क्रमांक यानी एटॉमिक नंबर और परमाणु भार एटॉमिक मास दोनों क्या होगा, भिन्न भिन्न होगा, लेकिन जो न्यूट्रॉन होगा न्यूट्रॉन की संख्या समान होगा। तो क्वेश्चन नंबर 18 का कौन सा होगा, ऑप्शन डी, परमाणु क्रमांक अलग अलग होगा, परमाणु भार भी अलग अलग होगा, किंतु न्यूट्रॉन की संख्या क्या होगा, सेम होगा। तो option D is correct answer 18 का। अगला बोलता है 19 सो देखिए 19 बोलता है क्या, क्रिप्टॉन है, एक, एक क्या है, क्रिप्टॉन है, उसका नीचे 36 लिखा हुआ है, ऊपर 86, 36 क्या एटॉमिक नंबर है, 86 क्या है एटॉमिक मास है। अगला बोलता है रूबिडियम है, जिसका एटॉमिक नंबर 37 है और एटॉमिक मास नंबर कितना 87 है। तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, तो सबसे पहले देखिए न तो इसका एटॉमिक नंबर बराबर है न एटॉमिक मास नंबर बराबर है, तो ये दोनों बराबर नहीं है। तो हम लोग यहाँ से जो न्यूट्रॉन है न्यूट्रॉन निकालने की कोशिश करेंगे। तो न्यूट्रॉन कैसे निकलेगा, एटॉमिक मास में से एटॉमिक नंबर घटाते हैं तो नंबर्स ऑफ न्यूट्रॉन निकल जाएगा, यानी 86 में से 36 इसमें से घटाएंगे तो 0 और 5 50, और इसमें भी ऐसे ही करेंगे 87 में से 37 घटाएंगे तो यहाँ से भी 50 मिलेगा। मतलब दोनों में न्यूट्रॉन की संख्या क्या है, दोनों में सेम मिल रहा है। तो जहाँ पे न्यूट्रॉन की संख्या समान होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, आइसोटोन बोलते हैं, जिसको सम न्यूट्रॉनिक बोलते हैं। Option C is correct answer, 19 का ऑप्शन सी। ठीक, अगला बोलता क्या है, अगला बोलता है कि निम्नलिखित में से सम न्यूट्रॉनिक, निम्नलिखित में से सम न्यूट्रॉनिक आइसोटोन का समूह कौन सा है? फिर से बोल रहा है निम्नलिखित में से सम न्यूट्रॉनिक आइसोटोन का ग्रुप कौन सा है। यहाँ दिया हुआ है क्या, क्लोरीन दिया, सॉरी कार्बन दिया हुआ है, सी दिया हुआ है और एस सिक्स और बारह लिखा हुआ है। ये एटॉमिक नंबर है, ऊपर वाला एटॉमिक मास नंबर है। तो यहाँ कार्बन छः बारह सात चौदह आठ सोलह। तो सबसे पहले तो ये देखते हैं कि एटॉमिक नंबर किसी का बराबर नहीं है, न एटॉमिक मास नंबर बराबर है। तो न्यूट्रॉन की संख्या निकालना है तो यहाँ पे देखते हैं डिफरेंस करके बारह में से छः गया छः, यहाँ सात, यहाँ आठ, तो डिफरेंस सब में बराबर बराबर नहीं आ रहा। अगला में बढ़ते हैं, यहाँ भी छः मिलेगा, यहाँ भी सात मिलेगा, यहाँ दस मिलेगा, ये भी नहीं बराबर हुआ। सबसे नीचे वाला में जाते हैं, यहाँ आठ मिला, आठ सात पंद्रह, आठ मिला और आठ आठ सोलह। तो देखिए सब में न्यूट्रॉन की संख्या समान आ रहा है। किसमें, ये जो कार्बन, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन है, ये वाला ग्रुप में, समूह में सब में न्यूट्रॉन की संख्या समान आ रहा है। तो इसका मतलब ट्वेंटी का कौन सा आंसर होगा, option D is correct answer. ठीक, अब अगला देखिए, अगला क्या बोलता है, अगला बोलता है कि एक लिथियम है यहाँ थ्री है, सेवन है और एक बेरेलियम है, यहाँ क्या है, फोर है और एट है। लास्ट में फाइव क्वेश्चन हम आप लोग से पूछेंगे, ट्वेंटी वन से आप लोग को बताना है, ठीक। तो ट्वेंटी वन का कौन सा आंसर होगा, इसको Isotope बोलेंगे, आइसोबार बोलेंगे, आइसोटोन बोलेंगे या आइसोमर बोलेंगे, तो इसका कमेंट में जवाब देना है, ठीक। तो फर्स्ट क्वेश्चन इसको जवाब देना। अगला देखिए, अगला क्या बोलता है, अगला बोलता है कि एक फास्फोरस है, फास्फोरस है जिसका एटॉमिक नंबर पंद्रह है, एटॉमिक मास नंबर थर्टी वन है, और एक सिलिकॉन है जिसका एटॉमिक नंबर फोर्टीन है, एटॉमिक मास नंबर थर्टी है। तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, समस्थानिक यानी आइसोटॉपिक बोलेंगे, समभारिक आइसोबेरिक बोलेंगे, सम इलेक्ट्रॉनिक आइसो इलेक्ट्रॉनिक बोलेंगे, सम न्यूट्रॉनिक आइसोटोन बोलेंगे। क्या बोलेंगे, ट्वेंटी टू, ये भी आप लोगों को बताना है नीचे कमेंट करके। फिर अगला देखते हैं, वे आयन, मतलब ये कौन सा आयन है जिसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या समान होती है, जिसमें कौन सा ऐसा आयन है जिसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या समान होती है। स्टार्टिंग में बताया तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, जिसमें इलेक्ट्रॉन की संख्या समान होती है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, समस्थानिक यानी आइसोटॉपिक बोलेंगे, समभारिक आइसोबेरिक बोलेंगे, सम न्यूट्रॉनिक आइसोटोन्स बोलेंगे, या सम इलेक्ट्रॉनिक्स, इलेक्ट्रॉन की संख्या समान है उसको हम लोग आइसो इलेक्ट्रॉनिक बोलेंगे। कौन सा बोलेंगे ये भी कमेंट बॉक्स में जवाब देना है। थ्री हो गया। अब देखिए फोर क्या बोलता है, सो देखिए ए एल एल्युमिनियम क्या है, थ्री प्लस है, किसके साथ सम इलेक्ट्रॉनिक है। ये मस्त क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन हम आप लोग के ऊपर छोड़ते हैं, इसको हम अगले जब वीडियो कवर करेंगे तो सबसे स्टार्टिंग में इसको आंसर बता देंगे, लेकिन ये आप लोग को ट्राई करने के लिए दे दे रहे हैं कि एल्युमिनियम, एल्युमिनियम क्या है, थ्री प्लस, मतलब थ्री इलेक्ट्रॉन इसका एक्स्ट्रा था तो ये दूसरे को दे दिया और अपने आप को तीन प्लस मान रहा है, मतलब कर्जा दे दिया। तो वही बोलता है ये किसके साथ सम इलेक्ट्रॉनिक है, किसके साथ इलेक्ट्रॉन के साथ बराबर बराबर अपना साझा कर रहा है, क्लोरीन माइनस के साथ, क्लोरीन माइनस के साथ, एल्युमिनियम के साथ, या सिलिकॉन डबल माइनस के साथ, या फ्लोरीन माइनस के साथ। तो इसका आंसर अगर आप लोग जानते होंगे तो बताइए कमेंट बॉक्स, अगर नहीं जानते होंगे तो चिंता मत कीजिए, इसको हम आप लोग को कवर करवाएंगे। तो ट्वेंटी फोर बताना है। इसके बाद आते हैं ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव लास्ट है, इसको क्या बोलता है, सो देखिए ट्वेंटी फाइव बोलता है कि समभारिक में किसकी संख्या समान होती है। समभारिक यानी whose number is the same in the equipotential, समभारिक में किसकी संख्या समान होती है। ऐसे ही बोल सकते हैं समभारिक मतलब क्या कि आइसोबार, आइसोबार में किसकी संख्या समान होती है, प्रोटॉन की संख्या समान होती है, न्यूट्रॉन की संख्या समान होती है, इलेक्ट्रॉन की संख्या, संख्या समान होती है, न्यूक्लियॉन की संख्या समान होती है। किसकी संख्या समान होती है ये आप लोगों को बताना है, समभारिक। तो आज का ये लास्ट क्वेश्चन था।
आज का ये लास्ट क्वेश्चन था, जो लास्ट में फाइव क्वेश्चन पूछे हैं, इस फाइव क्वेश्चन का आंसर आप लोग को देना है नीचे कमेंट बॉक्स में, और जो ऊपर ट्वेंटी क्वेश्चन करवाएं उसको याद रखना। और आप लोग प्ले लिस्ट प्ले लिस्ट से सभी टॉपिक देखिए, प्ले लिस्ट से सभी टॉपिक में थ्योरी भी पढ़ाया हुआ है, वो सब देखिए। और आप लोग का जो कोर्स लॉन्च हुआ है दो सौ का पेड कोर्स है, इसको ज़रूर परचेज कीजिए। एक बार आप लोग सोचिएगा कि क्या ज़्यादा पैसा ले रहे हैं या कम ले रहे हैं, एक बार आप लोग ज़रूर सोच के और डिसाइड करके फिर जैसा होगा वैसा कीजिएगा। मेरे अनुसार तो आप लोग खरीद लीजिए, बेटर रहेगा, क्योंकि हम तो बोलेंगे, क्योंकि हम खुद से बनाए हैं, खुद से बनाए तो मेरे को पता है कि हम उसमें डाले क्या हैं, को क्या कैसा कैसा क्वेश्चन डाले हैं उसमें से। तो आप लोग जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके इसको सपोर्ट कीजिए, ठीक। सभी लोग लाइक कीजिएगा वीडियो, जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके शेयर कीजिए। जो नए लोग जुड़े हुए होंगे वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक। Thank you, bye.